सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को साथ में बेल आइकॉन भी दबाएं जिससे मेरे चैनल पर हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमतकारी उपायों के वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए धन्यवाद नमस्कार मैं हूँ वैभवनाच शर्म और आप देख रहें मेरे यूट्यूब चैनल वैभवन दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे 20 मार्च के पंचांग राशिफल और महा उपाय के बारे में तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की विक्रम समवत 2077 मास चल रहा है फ वाले जातक लोगों के लिए आज का दिन आपके लिए कोई महत्वपूर्ण उपलब्दी लेकर के आ रहा है उम चक्रणे नमहमंतर का 108 बार जाप करें वाहन का प्रयोक बहुत सावधानी से करें व्रिशब राशी व्रिशब राशी वाले जातक लोगों के लिए आज आप संबंदियों में आपकी उपलब्दी की सराना होगी ओम चंडाय नमहमंतर का 108 बार जाप करें भूखे पेट घर से निकलने से आपको बचना चाहिए करक राशी करक राशी वाले जातक लोगों के लिए आज घर के बड़े बुज़रों की सेवा में आपका ध्यान रहेगा ओम गौरी पुत्राय नमहमंतर का 108 बार जाप करें और दिन में शैन करने से आप बचें सिंग राशी सिंग राशी वाले जातक लोगों के लिए आज किसी आनंदोच्व में भाग लेने का अफसर आपको प्राप्त होगा ओम ग्रह पताय नमहमंतर का 108 बार जाप करें यात् बचना चाहिए तुला राशी तुला राशी वाले जातक लोगों के लिए आज किसी लंबी यात्रा का कारिक्रम आप बना सकते हैं इसमें आपको प्रसंता मिलेगी उम गतिने नमहमंतर का 108 बार जाप करें संध्या काल में अध्यान आपके लिए बिलकुल उचित नहीं है वरिश्यक राशी वाले जातक लोगों के लिए आज शैक्षणिक वस्षोधित्यादी के कारियों में सफलता आपको मिलने के योग दिखते हैं उम गणेश्वराईन महमंतर का 108 बार जाप करें यात्रा करने से आप बचें धनुराशी धनुराशी वाले जातक लोगों के ल आदी में आपको सफलता प्राप्त होगी आए में वृद्धी के योग आपके लिए दिखते हैं उम कैवल या शुखदाय नमहमंतर का 108 बार जाप करें और दिल की बात आप हर किसी से चर्चा न करें कुम्बराशी कुम्बराशी वाले जातक लोगों के लिए आज बेरोज की आशंका आपके लिए प्रबलता के साथ दिखाई देती है उम कांताय नमहमंतर का 108 बार जाप करें मानसिक तनाव ठकान को अपने उपर आप हावी नहोंने ने तो दोस्तों यह तो बात रही आज के 12 राशी की हम लोगों ने जाना ग्रहनक्षत्र की इस्तितियां क्या कह अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाई की जिसमें हम लोग जानकारी करेंगे कि करियर में उन्नती के लिए अपने जीवन में सफलता को प्राप्त करने के लिए काम में व्यापार में व्यासाय में उन्नती और सफलता को सकस को पाने के लिए किस दिन कहां पर किस स्थ पर आपको दीपक जलाना चाहिए जिससे आपके करियर में सफलता मिले यह उपाए बहुत ही चमतकारी है आज तक मैंने जितने भी लोगों को बताया कभी किसी व्यक्ति को निराशा हाथ नहीं लगी लोग निराशा में आए जरूर लेकिन यह उपाए जानने के बाद जब भ भी करते हों दिन के हिसाब से किस दिन कहां दीपक जलाना यह उपाए आप करेंगे तो आपको आपके कारेशेत्र में सफलता आवश्य मिलेगी आए जानते हैं प्रात्ना में बहुत बड़ी शक्ति होती है इससे व्यक्ति अपने उन कारियों को भी सिद्ध कर लेता है जो बावजूद भी रोज शाम को मंदर में दीपक लगाना वह नहीं बूलते युवा इसे समाज की परंपरा को बताते हैं तो किसी के लिए नवग्रह की शांती के लिए आवश्य को पाए बताते हैं मंदरों में अक्सर सूर्यास्त के बाद पीपल के वरिक्ष और भगवान क कि मूर्ती क्या युवक युवतियों को दीपक जलाते हुए आप भी देखते होंगे तो आपको भी ये समझ लेना चाहिए कि अपने करियर को उचाई पर ले जाने के लिए अपने दुर। आगी को दूर करने के लिए आपको किस दिन किस स्थान पर दीपक जलाना चाहिए सुमवार के दिन शिवजी के मंदर में दीपक जलाने से युवतियों को मनवांचित वर मिलता है और शादी भी जल्दी हो जाती है लव मैरेज करने की जो इक्षा रखते हो प्रेम विवा के रखने वाले लड़के लड़कियों को भी यह उपाय जरूर करना चाहिए और नौकरी पेशा लोगों को नौकरी में या फिर व्यापारी वर्ग को व्यापार में भी चमतकारी लाब इस उपाय को करने से सोमवार को महादेव के मंदर में दीपक जलाने से चमतकार मिलता है चाहे वो कोई भी व्यक्ति हो मंगलवार मंगलवार के दिन हनुमान जी या फिर गड़ेज जी के मंदिर्ग में और इसके साथ-साथ पीपल के वरिक्ष के नीचे देशी घी या सरसों के तेल का दीपक तिल के तेल का दीपक जलाने से हेल्थ और फिटनेस तो मिलती ही है साथ साथ आथिक तंगी रिण यानी कर्ज की इस्तिति अचानक दुरगटना आधीक से भी आपको मुक्ति मिल जाती है इस तरीके के किसी कष्ट से फिर आपका सामना नहीं होता जिन बच्चों को पढ़ाई में मन न लगने की समस्या रहती है उनको मंगलवार के दिन हनुमान जी क मंदर में और गडएजी के सामने जो है दीपक जलाने से चमतकारी परणाम की प्राप्ति होती है बुदवार के दिन भगवान विश्नु और साथ इसाथ बगवान गडएजी को प्रसंद करने के लिए देशीगी का दीपक जलाना चाहिए इससे आपके फिजूल की खर्ची पर नियंत्रन लगता है व्यर्थ के खर्च आप नहीं करते जीवन के हर पक्ष में आ रही बादाएं दूर होती है और पढ़ाई के प्रती जो है मन में गंभीरता आती है पढ़ाई में आपका मन अपने आप लगने लग जाता है गुरुवार के दिन भगवान विश्णू के मंदिर में और उसके साथ साथ केले के व्रिक्ष के नीचे आपको देशीगी का दीपक जलाना चाहिए इसमें तेल का दीपक आप प्रयोग नहीं करेंगे इससे जीवन के प्रगति पत्थ में आ रही रुकावटे जो हैं वो दूर होती हैं आपकी मनो कामनाएं भी प्रणाम देता है इसी तरीके से शुक्रवार को देवी दुर्गा या फिर माता लक्ष्मी के मंदर में देशीगी का दीपक जलाना चाहिए समस्त मनो कामनाओं की पूर्ती करने वाला ये टोटका होता है इससे सौभागय की विवर्द्धी होती है इससे रूप की सौंदर की भी प्राप्ती होती है सौभाग या इश्वरे की विवी प्राप्ती होती है तो देवी के मंदर में आपको दीपक लगाना है वो देवी दुर्गा भी हो सकती है लक्ष्मी जी भी हो सकती है किसी मंदर में अगर दोनों हो तो दोनों के सामने लगा दीजे अगर आपके से प्रभावित लोगों को हनुमान जी और पीपल के व्रिक्ष के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाना जो है वो जीवन की हर अडचन को दूर करने वाला उपाय माना जाता है खास तोर पर करियर से जुड़ी हुई जो ओलजने हैं गंभीर रोग से संबंदित अगर कोई पी और खास तोर पर राहू के तू शनी मंगल के जो अशुब योग या दुश्प्रभाव आपकी कुंडली में बन रहे हैं उनसे आपको मुक्ति मिल जाती है शनीवार के दिन हनुमान जी के मंदर में पीपल के व्रिक्ष के नीचे सरसों के तेल का दीपक तिल के तेल का पक आप जला सकते हैं इसे अशुब ग्रहों के नकरात्मक प्रभाव से शांती के साथ साथ नौ ग्रह तथा तैंतिस कोटी तैंतिस प्रकार के देवी देवताओं के आशरवाद आपको मिलते हैं उनसे आपको सफलता की प्राप्ती होती है जिन बच्चों का मन पढ़ाई म ना लगता हो उनको ये उपाई जरूर कर लेना चाहिए तो दोस्तों आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें ग्यान की बातें जो आपको मेरे यूट्यूब चैनल से प्राप्त होती हैं वनने चिति पसंद आती होंगी आप सभी से बार बार आग रहा है कि जब भी आप मेरे वीडियो देखते हैं तो इनको लाइक और शेयल जरूर करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करिए इसी शुब कामना के साथ कि आपका दिन शुब हो मुझे आग गया दीजिए और दे आपको समय से प्राप्त हो सके धन्यवाद। वाटसप एवेलेबल है आप वाटसप करें 9818300146 यह हमारे ओफिस का दूसरा नमबर है अगर आप हमें इमेल करना चाहते हैं तो आप हमें इमेल कर सकते हैं हमारी इमेल आइडी नोट कर लीजे इस पर आप हमें इमेल भी कर सकते हैं मित्रों आजकल फोन कॉल्स बहुत जादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं फोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं ऐसे में इमेल और वाटसप करना सबसे बहतर तरीका है धन्यवार